जल्दी से class 10th वाले दोस्त सभी जुड़ जाइए। यदि दोस्तों आपने इस वीडियो को पूरा देख लिया तो मैं 100% आपसे गारंटी लेकर कह रहा हूँ, पूरा का पूरा एक भी प्रश्न आपका बाहर नहीं जाएगा। देखिए, जो हमारे द्वारा कल शाम को वीडियो डाला गया था उसमें आप सभी दोस्तों के बहुत ज़्यादा कमेंट आ रहे थे कि ग्रामर को पूरी करवाइए। दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ, लकार, वाच्य, धातु रूप, शुद्ध अशुद्ध वाक्य, संस्कृत ग्रामर का एक एक टॉपिक हमारे द्वारा डाल दिया गया है। सभी की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। डिस्क्रिप्शन में हमने लिंक डाल रखी है, सभी की लिंक आपको मिल जाएगी। बिल्कुल भी आप, अ, टेंशन ना लें, एक एक लिंक को देख लीजिए, अच्छे से खोलकर निबंध देख लीजिए, एप्लीकेशन देख लीजिए, ठीक है, श्लोक वगैरह जो भी हैं आपके, और गद्यांश पद्यांश कैसे सोल्व करते हैं हमारे द्वारा वीडियो डाले हैं, सब कुछ आपको बताया हुआ है। तो जल्दी से जितने भी दोस्त अभी जुड़ चुके हैं, एक बार आप सभी दोस्त इस वीडियो को शेयर कर दीजिए। देखिए दोस्तों, मैं आपको बता देता हूँ, इसका पीडीएफ आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगा, बिल्कुल भी आप निश्चित रहें, या स्क्रीनशॉट आप ले सकते हैं या वीडियो को रोक रोक कर इसको नोट कर सकते हैं। क्वेश्चन को समझिएगा पहले मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। बहुत सारे दोस्त कह रहे थे कि हमारे द्वारा जो डाला गया उसमें से कुछ नहीं आया। दोस्तों मैं बता देता हूँ, टेलीग्राम पर सब कुछ डाल दिया गया था, पूरा का पूरा टेलीग्राम पर बता दिया गया था। आप यदि टेलीग्राम से नहीं जुड़े हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप जल्दी से टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिए। चलिए बिना देर की स्टार्ट करते हैं। कथितः इत्यस्मिन् पदे प्रत्यय अस्ति। दोस्तों यहाँ पर कह रहा है कि कथिता में प्रत्यय बताइए। तो मेरे दोस्तों कथितः जिस शब्द के पीछे ता हो, ता के पीछे क्या हो, विसर्ग हो, तो वहाँ पर ये कृदंत प्रत्यय है, उसमें प्रत्यय होता है कथ। ये हमारी ट्रिक थी, ये क्रियाओं के साथ लगता है, ठीक है, ये हो गया। चलिए आगे बढ़ेंगे। गतः इत्यस्मिन् पदे प्रत्यय अस्ति। देखिए यहाँ पर गम धातु है, गम धातु है और वही तारा है, पीछे तारा है, मतलब यहाँ पर भी कौन सा प्रत्यय होगा, कथ प्रत्यय ही होगा। चलिए आगे बढ़ेंगे। चटका इत्यस्मिन् पदे प्रत्यय अस्ति। दोस्तों ऐसा शब्द जो स्त्रीलिंग का बोध कराता है, किसका बोध कराता है, स्त्रीलिंग का बोध कराता है, और उसके पीछे आवाज आती है बड़ा की, तो वहां पर आपका टाप प्रत्यय होता है। अब ये चटका, चटका मतलब चिड़िया होती है, तो चिड़िया स्त्रीलिंग है, चटका बड़ा की मात्रा भी आ रही है, तो यहाँ पर आपका जो प्रत्यय होगा कौन सा होगा, टाप होगा, ठीक है। आप सभी ने पढ़ा होगा प्रत्यय, प्रत्यय का हमारा वीडियो डिस्क्रिप्शन में है, सभी प्रत्यय आप सीख सकते हैं, देख सकते हैं, समझ सकते हैं, पूरा बताया है विस्तृत रूप से। डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम पर भी आपको सेंड कर दिया जाएगा। अगला क्वेश्चन, कर्तुम इत्यस्मिन् पदे प्रत्यय अस्ति। कर्तुम, दोस्तों जिस शब्द के पीछे आपको क्या दिखे, तुम दिखे, और आगे क्या हो, क्रिया हो। देखो यहाँ पर क्रिया, क्री, क्री मतलब करना, तुम, कर्तुम करने वाला, ठीक है। तो मतलब यहाँ पर तुमुन प्रत्यय है आपका, कौन सा, तुमुन प्रत्यय आपका राइट हो जाएगा।
चलिए आगे बात करेंगे। कृष्ण सर्पः इत्यस्मिन् वाक्ये विशेष्य पदम, ध्यान से पढ़िएगा क्वेश्चन को। कृष्ण सर्पः, काला सर्प, इत्यस्मिन् वाक्ये विशेष्य पद बताना है। विशेष्य पद कौन सा है दोस्तों? देखिए सर्प, सर्प कैसा है? काला। या कोई व्यक्ति है कि मोहन कैसा है? काला। मोहन कैसा है? मोहन काला, यहाँ लिख देता हूँ मैं काला। तो इन दोनों पदों में से आपका जो विशेष्य है वो मोहन है, काला है विशेषण है। तो यहाँ पर सर्प कैसा है? काला, काला। तो यहाँ पर विशेष्य पूछ रहा है तो आपका सर्प राइट आंसर हो जाएगा। तो सर्प कौन से ऑप्शन में है? बवाले में। सर्प आपका क्या हो जाएगा? राइट हो जाएगा। चंद्र इव उज्ज्वलः इत्यस्मिन् वाक्ये विशेषण पदमस्ति। चंद्र इव उज्ज्वल, कि चंद्र ही क्या है? उज्ज्वल है, ठीक है। इस वाक्य में आपको क्या बताना है? विशेषण बताना है दोस्तों। क्या बताना है? विशेषण बताना है। तो यहाँ पर आपका विशेषण जो होगा वो होगा उज्ज्वलः, ठीक है, उज्ज्वल, चंद्रमा के समान उज्ज्वल, ठीक है, चंद्रमा के समान क्या है? उज्ज्वल है। तो उज्ज्वल आपका क्या हो जाएगा दोस्तों? विशेषण हो जाएगा। दुर्बलः मनुष्यः एव क्रुध्यति इत्यस्मिन् वाक्ये विशेषण पदम। दुर्बल मनुष्य ही क्रोध करते हैं, ठीक है। इसका मतलब क्या है कि दुर्बल मनुष्य ही क्या करते हैं? क्रोध करते हैं। इस वाक्य में आपको विशेषण बताना है। तो मेरे दोस्तों कैसे मनुष्य क्रोध करते हैं? दुर्बल करते हैं। आपका राइट आंसर क्या होगा? दुर्बल होगा। चलिए आगे बढ़ेंगे। बिल्कुल अगर आपने मेरे द्वारा जो भी वीडियो डाले जा रहे हैं उनमें यदि आपने पूरा देख लिया तो मैं हंड्रेड परसेंट दोस्तों गारंटी दे रहा हूं अस्सी नंबर आप संस्कृत में लेकर आ सकते हैं। पर एक भी क्वेश्चन को बिल्कुल भी आपको छोड़ना नहीं है, ध्यानपूर्वक देखना है, वीडियो को पूरा देखना है। वीडियो पसंद आए तो आप सभी दोस्तों से निवेदन है कि वीडियो को यार लाइक ज़रूर करिएगा। वीडियो समझ में आ रहा हो, पसंद आ रहा हो तो लाइक करिएगा, एक प्यारा सा कमेंट करके बता दीजिएगा ताकि हम आपके कमेंट के अनुसार हमारे वीडियो में सुधार कर सकें। तो आप सभी दोस्त ध्यानपूर्वक देखेंगे और अपने जो भी दोस्त लाइव क्लास में नहीं जुड़े हैं वे एक बार शेयर कर देंगे, सभी को शेयर कर देंगे, शेयर कर दें। बिल्कुल जो दोस्त हमारे चैनल से पहली बार जुड़ रहे हैं सब्सक्राइब करके घंटी के बटन को दबा लीजिए। टेलीग्राम की लिंक डिस्क्रिप्शन में है, उसको भी ज्वाइन कर लीजिए। देखिए बुद्धिमती कुत्र व्याघ्रम ददर्श, बुद्धिमती ने व्याघ्र को कहाँ देखा? तो क्या लिखोगे? गहन कानने। क्या लिखोगे? गहन कानने, ठीक है, गहन कानने, ठीक है, घने जंगल में। मेरे दोस्तों बुद्धिमती ने बाघ को कहाँ देखा था? गहन कानने आपका राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद में अगला क्वेश्चन है कि भामिनी कया विमुक्ता, भामिनी मतलब रूपवती किससे मुक्त हुई? रूपवती किससे मुक्त हुई? तो निज बुद्धिया। क्या लिख दोगे? निज बुद्धिया या निज बुद्धि से, निज बुद्धिया लिख लीजिए, निज बुद्धिया, ठीक है, निज बुद्धि से। रूपवती किससे मुक्त हुई? निज बुद्धि से।
मेरे दोस्तों क्वेश्चन नंबर तीसरा देखिएगा, क्वेश्चन समझ आ रहा है सभी को? एक बार मुझे सभी कमेंट करके बता देंगे लाइव चैट में, क्या आप सभी को क्वेश्चन समझ में आ रहा है दोनों लैंग्वेज में, हिंदी एवं संस्कृत में। चलिए क्वेश्चन नंबर तीसरा देखेंगे, सभी कमेंट करके बता देंगे। कस्य मांसम स्त्री भवति, किसका मांस स्थिर होता है, मतलब परिपक्व होता है, किसका मांस स्थिर होता है? तो दोस्तों मांस किसका स्थिर होगा? व्यायाम अभिरतस्य। यहाँ पर क्या लिखोगे? व्यायाम और अभिरतस्य, अभिरतस्य, ठीक है, अभिरतस्य। आपने पढ़ा होगा क्वेश्चन, आपको समझ में आ गया होगा, लिखने में थोड़ी सी दिक्कत आती है, ठीक है। तो जो व्यायाम में क्या रहता है, तल्लीन रहता है, उसका मांस स्थिर होता है, ठीक है। चलिए ये एक एक नंबर के क्वेश्चन है। सुकरम, सुकरम इत्यस्य पर्याय पदम आ लिखना है, ठीक है। सुकरम, तो यहाँ पर क्या लिख दोगे आप? दुष्कर्म, ठीक है, दुष्कर्म लिख सकते हो आप, ठीक है। अगला देखेंगे पाषाण इत्यस्मिन पर्याय पदम। पाषाण मतलब पत्थर होता है दोस्तों, तो इसका लिख देंगे आप प्रस्तर। प्रस्तर का मतलब भी क्या होता है? पत्थर होता है, ओके। चलिए सार्थकम, सार्थम, सार्थकम का क्या लिखना है? विलोम लिखना है। तो मेरे दोस्तों यहाँ पर लिखेंगे आप निरर्थकम, क्या लिखोगे? निरर्थकम, ठीक है, निरर्थकम, समझ गए होंगे आप। दूषितम इत्यस्य विलोम पदम, तो दूषितम दोस्तों मतलब होता है, दूषित का मतलब दूषित होना, और यहाँ पर हम लिख सकते हैं निर्मलम, क्या लिख सकते हैं? निर्मलम भी लिख सकते हैं, निर्मलम लिख सकते हैं, या शुद्धम लिख सकते हैं, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, शुद्धम लिख सकते हो आप या आप निर्मलम लिख सकते हो। चलिए आगे बताएंगे आपको विभक्तियाँ, और खाली स्थान आपको भरना रहेगा। बिल्कुल बहुत ही आसान सी भाषा में मैं आपको बताऊंगा ताकि आपको सभी को समझ में आ जाए। पर एक बार सभी दोस्तों से निवेदन है, एक बार अपने सभी दोस्तों को जो रोज़ अपने इस चैनल के माध्यम से स्टडी करते हैं, आप उनको ज़रूर इस वीडियो को एक बार शेयर कर दें। देखिए दोस्तों पूरा वीडियो को अवश्य देखिएगा, एक से लेकर गुण आपके जो प्रश्न है पूरे के पूरे छब्बीस, माफ कीजिएगा तेईस, ठीक है, तेईस आपके प्रश्न हैं, तेईस के तेईस प्रश्न यहाँ पर आपको सोल्व करवा दिए जाएंगे। एक भी प्रश्न ऐसा नहीं कि आपको नहीं बताया जाएगा, बिल्कुल आप निश्चित रहें, एक से लेकर तेईस तक के प्रश्नों के उत्तर आपको बता दिए जाएंगे। देखिएगा पितरः शब्दस्य विभक्ति अस्ति, पितरः शब्द में आपको क्या बताना है? विभक्ति बताना है। तो दोस्तों पितृ की विभक्ति आपको याद करनी है, क्या होगी? पितः पितरम पितरः, ठीक है, पितृ है, ठीक है। तो यहाँ पर आपकी जो विभक्ति हो जाएगी दोस्तों वो हो जाएगी तृतीय विभक्ति, आपका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। भर लीजिएगा अच्छे से, ध्यान रखिएगा, परीक्षा में जरूर पूछा जाएगा।
उसके बाद तस्मीन शब्दस्य विभक्ति अस्ति। तस्मीन, तस्मीन शब्द में आपको विभक्ति बताना है मेरे दोस्तों, तो इसमें आपका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगी सप्तमी विभक्ति। तस्मीन, अस्मीन, कस्मीन, ये सभी में कौन सी विभक्ति है? सप्तमी। अब तुम्हारे परीक्षा में तस्मीन नहीं आया और वहां पर आ गया कस्मीन, तो कस्मीन में भी दोस्तों सप्तमी ही है, और आ गया अस्मीन, क्या आ गया? अस्मीन, तो इसमें भी सप्तमी ही है। मेरी बात को समझिएगा आप, ठीक है, क्या कहना चाह रहा हूँ। आगे अगला देखिएगा, राज्ञहम शब्दस्य विभक्ति अस्ति। राज्ञहम, ठीक है, तो यहाँ पर राज्ञाम में आपको विभक्ति बताना है दोस्तों, तो इसमें आपकी जो विभक्ति होगी वो होगी षष्ठी विभक्ति, ठीक है, राइट आंसर आपका होगा षष्ठी, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे और गंगाए शब्दस्य विभक्ति अस्ति, गंगाए में विभक्ति बताना है। तो दोस्तों आपने लता की विभक्ति करी होगी, लता, लताम, लतिया, लताए, लताए, ठीक है, लताए ऐसे लिखेंगे अपन, लताए, ठीक है। अब लताए में कौन सी विभक्ति है मेरे दोस्तों? तो लताए में आपकी जो विभक्ति है चतुर्थी है, तो गंगा में भी कौन सी रहेगी? गंगाए चतुर्थी रहेगी, ठीक है। इस प्रकार से आपको याद करना रहता है। अब यहाँ पर प्रश्न पूछा है वियोग पद में आपको उपसर्ग बताना है, तो दोस्तों आगे क्या आ रहा है? वी, पीछे बचा है योग, तो वी आपका क्या हो जाएगा? उपसर्ग हो जाएगा। यहाँ पर पूछा है निर्गम, तो आगे उपसर्ग निकल आएगा आपका निर, पीछे बचेगा गम, गम मतलब जाना, और निर मतलब जहाँ जाना कठिन हो उसे निर्गम कहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर उपसर्ग आपका निर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ेंगे दोस्तों, शुद्ध अशुद्ध वाक्य के समक्ष आपको ना आम लिखना है, ठीक है। अब जहाँ पर मैं कट लगाऊं, राइट का निशान लगाऊंगा, वहाँ लिखेंगे आप आम, क्योंकि लिखने में थोड़ी सी प्रॉब्लम होती है, समझ रहे होंगे आप। और जहाँ पर गलत होगा वहाँ मैं कट लगा दूंगा, तो वहाँ पर आपको लिखना है ना, लेकिन परीक्षा में कट लगा कर नहीं आना है मेरे दोस्तों, राइट और कट नहीं लगाना है, नहीं तो नंबर नहीं मिलेंगे, ध्यान रखिएगा। आपको आम और ना लिखना है, ओके। और कहाँ से लिख कर आना है? यहीं से, यहीं लिखा है, सब आपको क्वेश्चन में ही मिलेगा, टेंशन ना ले। देखिए गच्छताम इत्यस्मिन् पदे एकवचनमस्ति, तो बिल्कुल आम, आम नहीं ना, ठीक है, ना लिखेंगे आप, क्या लिखेंगे यहाँ कट लगा दिया मैंने, क्या लिखोगे? ना। दूसरा देखेंगे द्रक्ष्यन्ति इत्यस्मिन् बहुवचनम अस्ति, आम, ठीक है, राइट लगा दिया आम। पाश्यति इत्यस्मिन् पदे पीब धातु अस्ति, आम। लभते इत्यस्मिन् पदे लट लकार अस्ति, बिल्कुल आम। शनै अव्ययपदम अस्ति, नास्ति, नास्ति पूछा है, नास्ति, ठीक है, मतलब शनै जो है वो अव्यय पद नहीं है, जबकि है ना, तो यहाँ पर क्या लिखोगे? ना। अगला देखेंगे कुत्र अव्ययपदम, अव्ययपदम कुरुत, तो ये कुत्र जो है आपका अव्यय पद है, तो ये यहाँ पर क्या लिख दोगे? आम लिख दोगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, हम 32 ऑब्जेक्टिव टाइप प्रश्नों को हल करने की ओर बढ़ रहे हैं। हमारा ये जोड़ी लास्ट है, युग्म मेलनम कुरुत, जोड़ी सही जोड़ी आपको मिलाना है। असत्यम, मेरे दोस्तों एक भी प्रश्न आपको गलत करके नहीं आना है, पूरे के पूरे आपको नंबर लेना है। असत्यम ठीक है, आफत्यम को आप किससे मिला दोगे? नन तत्पुरुष समास से मिला दोगे। रोग मुक्तः मतलब रोग से मुक्त, पंचमी तत्पुरुष समास। राम लक्ष्मणो द्वंद्व समास, राम चा लक्ष्मण चा। तल्लीन आपकी व्यंजन संधि है, तत्धन लीन। कोत्र इसमें आपकी विसर्ग संधि है, क्या हो जाएगा संधि विच्छेद? काधन अत्र, ठीक है, विसर्ग वाली विसर्ग संधि। और विद्यालय इसमें हो जाएगी आपकी कौन सी संधि? स्वर संधि। ओके, चलिए आगे बढ़ जाइए। यहाँ पर आप सभी प्रश्नों को देखेंगे और किसी प्रकार की आपको गलती नहीं करना है। मीना कदा दीनम गति प्राप्नोति। देखिए दोस्तों, ये सभी क्वेश्चन हैं, आप इन क्वेश्चनों का अध्ययन बहुत ही सावधानीपूर्वक कीजिएगा। इन क्वेश्चनों को आपको छोड़ना नहीं है। ये ऐसे प्रश्न हैं जो आपको परीक्षा में देखने को मिलने वाले हैं। देखिए, ये मैं बताने लगा तो काफ़ी टाइम अपना हो जाएगा। मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखी है, वहाँ पर जाइएगा, ये सभी प्रश्न आपको मिल जाएंगे। ठीक है, नरनाम प्रथमा शत्रु का, ठीक है, तो मनुष्य का पहला शत्रु कौन होता है ये आपको बताना है। मातु अधिका कृपा कस्मिन भवति, माता की अधिक कृपा किस पर होती है। ठीक है, ये सभी क्वेश्चन हमारे द्वारा डाले हुए हैं, टाइम खराब नहीं करना है, टाइम आपके लिए बहुत ही कीमती है। देखिए, कियता बलेन व्यायाम कर्तव्य, कितने बल से व्यायाम करना चाहिए। अर्धबलस्य लक्षणम किम, आधे बल का लक्षण क्या है। ठीक है, ये सभी क्वेश्चन देख सकते हैं। मैं व्याकरण आपको पूरी सोल्व करवा दूंगा। सा फलम फलानी खादितवान, ठीक है, इसको आपको किस में चेंज करना है, कर्मवाच्य में आपको बदलना है। और रामः ग्रामम गच्छति, इसको आपको कर्म में बदलना है। छात्रा हसंती, इसको आपको बहुवाच्य में बदलना है। ठीक है, तो मैं बस मात्र मात्र आपको दो से तीन सेकंड में इसको बदल के बता देता हूँ अभी। तो इसमें ध्यान रखिएगा मेरे दोस्तों, इसमें आप क्या करोगे, इसमें आपको देखिए दो तीन देंगे, उसमें से आपको दो ही करने रहते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए इसमें आप क्या कर दोगे, कर्मवाच्य बदलने पर इसमें लिख दोगे साकी, मतलब तत् की तृतीय विभक्ति, मतलब क्या हो जाएगा, तेन हो जाएगा, तेन आ, हाँ बिल्कुल तेन हो जाएगा, तेन फलानी खादितवान, ठीक है, आपका बदल जाएगा। उसके बाद में राम गृहम गच्छति, तो इसको भी कर्म में बदलना है, तो राम में तृतीया लग जाएगी। ठीक है, रामेण क्या हो जाएगा, रामेण, और गच्छति की जगह क्या हो जाएगा, गम्यते। ठीक है, क्या हो जाएगा, गम्यते। चलिए आगे बढ़ेंगे, छात्रा हसंती, ठीक है, तो बहुवाच्य में बदलना है, तो यहाँ पर बदलेगा आपका छात्रेण। ठीक है, छात्रेण हस्ती, ठीक है। देखिए इस ये बहुवचन है यहाँ पर, तो इसको भी अपन बहुवचन में बदल देते हैं। तो यहाँ पर बन जाएगा आपका छात्रई, क्या बन जाएगा, छात्रई हसंती, ठीक है, क्योंकि अपन जो वचन है वही वचन लेंगे, इसको एक वचन में नहीं बदल सकते क्योंकि यहाँ पर बहुवचन है ना, तो यहाँ पर भी बहुवचन ले लेंगे, तो छात्रई हसंती हो जाएगा, ये बहुवचन में बदल गया। उसके बाद में यहाँ पर बात करेंगे, यहाँ पर बात करेंगे तेरहवें क्वेश्चन में, किसने किससे कहा, तो भवान कुतः भयात पलयता, तुम भय से कहाँ भागे जा रहे हो, तो ये बात किसने कही थी, तो यहाँ पर मैं बता देता हूँ, श्रृगाला, श्रृगाल मतलब जो लंडैये, जो जम्बू का था ना, उसने की थी, जिसको गांव की भाषा में क्या कहते हैं, लड्डैया वगैरह बोलते हैं, ठीक है, उसने कही थी। किससे कही थी दोस्तों, तो वो कही थी व्याघ्रम। किससे कही थी, व्याघ्रम, बिंदी भी लगाना, व्याघ्रम, ठीक है, व्याघ्रम से कही थी। ये हो गया। दूसरा देखें, गच्छ वत्से सर्वभद्रम जायते, के वत्स जाओ तुम सभी का क्या होगा, कल्याण होगा। तो ये बात किसने कही थी, इंद्र ने कही थी। इंद्र, इंद्रहा, क्या लिखोगे, इंद्रा, विसर्ग लगाना। और दूसरी तरफ किससे कही, तो सुरभीम। किससे कही थी, सुरभीम, सुरभीम से कही थी दोस्तों। ध्यान रखिएगा, पूरा शोल करवाऊंगा एक से लेकर तेईस तक, ध्यानपूर्वक बने रहें। अलम अलम अति व्यकत्नेन, ठीक है, धीरे धीरे, ठीक है, चलिएगा यहाँ पर देखिएगा, धीरे धीरे कौवा, कौवे ने कौवे से कही थी, किसने कही थी, पिका, पिका ने, ठीक है। तो यहाँ पर लिख लीजिएगा पिकाहा, ठीक है, यहाँ पर विसर्ग लगाना है, पिकाहा, ठीक है, पिकाहा। तो किससे कही थी, ये कही थी आपकी काकहा, काकम, ठीक है, काकम से कही थी। चलिए आगे बात करेंगे। यहाँ पर रेखांकित पद के सामने आपको क्या लिखना है, इस ये रेखांकित जो पद है इनको हटाना है और इनकी जगह आपको क्वेश्चन वाचक शब्द लिखना है और पूरा पूरा यहाँ पर क्वेश्चन मार्क लगाना है सभी के पीछे। इनमें भी दो ही करना है, तीन दे रखे हैं, दो करना है। तो यहाँ पर पक्षिणा लिखा है, पक्षिणाम, ठीक है, उद्यान है, पक्षिणाम कलरव चेत प्रसादयति, मतलब उद्यान में पक्षी, ठीक है। तो यहाँ पर क्या लिख लोगे आप, ध्यान से देखिएगा, देखिएगा चौदह, ध्यानपूर्वक इसको आपको यहाँ से पक्षिणा हटाना है और इसकी जगह क्या लिखना है, केशाम। दो ही करना है, ध्यान रखिएगा, जो भी आपको सरल लगे वो कर देना। नंबर आपको यही डालना है, अगर एक करते हो तो एक नंबर डालना है, तीन करना है तो तीन डाल देना है, ठीक है, नहीं तो आप तीसरा करो दो डाल दो तो गलत हो जाएगा फिर, ठीक है। पहले वाले में क्या आ जाएगा केशाम, दूसरे में क्या लिखोगे को, ठीक है, और तीसरे वाले में क्या लिखोगे आप का, ठीक है, और सभी के पीछे क्वेश्चन मार्क आपको लगाना है, पूरा वाक्य लिखना है, ठीक है। ऐसा मत करना, नहीं तो केशाम लिखकर उसके पीछे आप क्या लगा दो, क्वेश्चन मार्क लगा दो, गलत हो जाएगा।
चलिए आगे बात करेंगे शुद्ध अशुद्ध वाक्य की, पूरा बताऊंगा, ध्यानपूर्वक देखिएगा। सर्प विलयन सर्पः प्रभवति, देखिए जो विलयन सर्पात, बिल से कौन निकलता है, सर्प निकलता है। तो बिल से कहाँ से निकलता है दोस्तों, बिल से। तो इस बिलयन की जगह लिख दो बिला, बिलात, क्या लिख दोगे, बिलात, ठीक है, अब होगा सही, बिलात सर्पः प्रभवति। अब सर्पाह में विसर्ग हटा देना, ये सर्प है, क्या है, सर्प, और यहाँ पर क्या लगा लेना, बिंदी लगाना, सर्प ऐसे लिखना है, सर्पम, बिंदी लगा लेना, सर्पम हो गया, ठीक है, सही हो जाएगा वाक्य। ये लिखा है गुरुवम नमः, श्री गुरुवम नमः, तो यहाँ पर क्या लिख दोगे, श्री गुरुवे, गुरुवे कर दो, आपका राइट आंसर हो जाएगा, श्री गुरुवे नमः, ये सही हो गया पूरा वाक्य। आगे देखिएगा, यहाँ पर भी आपको दो ही करना है, चार दे रखे हैं। जलस्य बिना जीवनम नास्ति, अब ये जल के बिना जीवन नहीं है, ठीक है, तो यहाँ पर जल को हटाओ, इसमें तृतीय विभक्ति लगा दो, क्या हो जाएगा, जलेन, जलेन राइट हो गया, ठीक है। और त्वम पाठम पठंती, त्वम पाठम पठंती की जगह लिख दो, पठंती की जगह पठसी कर दो, आपका राइट हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर आपकी क्रिया संबंधी अशुद्धि है, पठसी आपका राइट हो जाएगा, त्वम पाठम पठसी राइट आंसर आपका होगा। देखिए ये गद्यांश पद्यांश आप सोल्व कर सकते हो, किसी प्रकार की दिक्कत नहीं आएगी, टेंशन ना ले, ठीक है। अगर आपको दिक्कत आती है इनको सोल्व करने में तो मुझे कमेंट करके बताइएगा, मैं आपको आसानी से आपको ये हल करना बता दूंगा। यहाँ पर आप जोड़ी और खालिस्तान वगैरह देख सकते हैं, ये खालिस्तान है आपके। पहले वाले में समस्य सदा, ठीक है, पहले में क्या आ जाएगा, सदा आ जाएगा। दूसरे में आचार, आचार, आचार धर्मः, ठीक है, यहाँ पर देखिएगा थोड़ा सा, बका अविचल इव तिष्ठति स्थित प्रज्ञा, ठीक है, तीसरे में आएगा स्थित प्रज्ञा। जिसके बाद में समानशील व्यसनेषु सख्यम, तो ये आ जाएगा आपका चौथे वाले में। और लास्ट प्रथम, इसमें दूसरे वाले में क्या आएगा, प्रथमो आचार प्रथमो धर्म, आचार हमारा जो व्यवहार है वही हमारा प्रथम क्या है, धर्म है। इस प्रकार आप इसको सोल्व कर सकते हो। एक बार और नंबर डाल देता हूँ, नंबर एक, नंबर दो, नंबर तीन, नंबर चार, ये नंबर खालिस्तान के आपके तीन करना है, इसमें चार दे रखे हैं, तीन करना है। श्लोक, श्लोक करना है दो, जो आपके पेपर में नहीं आता है वो श्लोक लिखना है, कम से कम तीन चार श्लोक याद करें आप, नहीं तो फिर दिक्कत आ जाएगी आपको। जो पेपर में नहीं आना आ, आएंगे उन श्लोकों को लिखना है, अगर वही श्लोक लिख दोगे तो नंबर नहीं मिलेंगे, और अगर आपको आते ही नहीं है तो फिर तो लिख देना, कोई दिक्कत नहीं है, छोड़ने से अच्छा है कुछ लिखो, ध्यान रखिएगा, ये ट्रिक काम आएगी आपकी। दो श्लोक सुभाषितानि पाठ से लिखना है, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, श्लोक हमने डाल रखे हैं, अर्थ भी बता रखा है, ध्यानपूर्वक सुनो उनको और याद करो। अवकाश का प्रार्थना पत्र डिस्क्रिप्शन में लिंक है, अच्छे से याद करो, कोई दिक्कत नहीं है। आमंत्रण की लिंक भी आपको मिल जाएगी, डिस्क्रिप्शन में ही है।
चलिए आगे देखिएगा क्वेश्चन नंबर बाईस, शांतिपूर्वक इसको पढ़िए और नीचे कुछ क्वेश्चन पूछे हैं, चार नंबर का ये है, ठीक है, अच्छे से सोल्व करके इसको आना है। देखिए कालिदास कवि नाटकानि अरचत, कालिदास ने कति कति नाटकानि अरचत, तो इसमें आपको लिखना है त्रीणी, ठीक है, बिल्कुल साफ साफ लिखा होगा। महाकवि कालिदास न केवलं संस्कृत साहित्यस्य अपितु विश्व श्रेष्ठ कवि अस्ति, अतएव इंग्लैंड, बिल्कुल इसमें लिखा है कि कितने उन्होंने क्या रचे हैं, नाटक रचे हैं। तो दोस्तों मैं बताऊंगा ज़रूर आपको, पढ़कर ये देखिएगा। त्रीणी, यहाँ पर आपका क्या जाएगा, कति की जगह ये कति है, ये क्या है, कति, तो कति की जगह क्या लिख दोगे, त्रीणी। कालिदासस्य द्वे महाकाव्ये के स्था, कालिदास के दो महाकाव्य कौन से हैं बताओ, उनका नाम बताओ। तो आप लिख सकते हैं ऋतुसंहार, मेघदूतम, उनके दो महाकाव्य हैं, लिख सकते हो इसमें। इस प्रकार आप कंप्लीट कर सकते हैं अपने इन क्वेश्चनों को। यहाँ पर बात करेंगे हम निबंध की। तो मेरे दोस्तों यदि चार नंबर आपको पक्के करना है तो कालिदास का, और एक आपको निबंध याद करना है किसका, संस्कृत भाषा का। दो निबंध याद कर लो, बिल्कुल हंड्रेड परसेंट दोनों में से एक आपका आने वाला है, बिल्कुल भी आप चिंता ना करें, सिर्फ पढ़ें, याद करें। समय अभी आपके पास पर्याप्त है दो दिन का, उसमें आपका अच्छे से रिवीजन हो जाएगा, ठीक है। वीडियो अच्छा लगा हो, पसंद आया हो तो प्लीज़ आप सभी दोस्त एक बार इस वीडियो को शेयर करेंगे और वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिएगा। साथ ही आगे भी इसी प्रकार अपडेट पाना चाहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी के बटन कॉल पर कर लीजिएगा। मिलते हैं हम अगले वीडियो में, धन्यवाद।